Myself Dr.SGoswamiclasses welcome you on my YouTube channel Dr.SGoswamiclasses. Students, जैसा कि आप जानते हैं और जैसा मैंने आपसे वादा किया था, वो मैं किया हुआ वादा पूरा कर रहा हूँ। आपको एक एक करके सभी चैप्टर्स मैं यहाँ पर एक्सप्लेन करता जा रहा हूँ। मैंने आपके पढ़ाने की जो स्टार्टिंग है वो पोइट्री से की है। ट्वेल्थ क्लास UP BOARD की स्टार्टिंग मैंने पोइट्री से की है और पोइट्री में मैं आपको कवर करा चुका हूँ। आपकी जो दो पोएम्स हैं, एक तो character of a happy life मैं आपको करा चुका हूँ, ट्रू ब्यूटी भी मैं आपको करा चुका हूँ और आज मैं आपको कराने वाला हूँ on his blindness by John Milton. उम्मीद है कि आपको मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आ रहा होगा। कोशिश मैं ये करता हूँ कि आपको आसान से आसान भाषा में, क्योंकि आप अभी छोटे लेवल में हैं, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में हैं, तो आपको आसान से आसान तरीके से आपको चीज़ों को समझाया जाए। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी जो आपको अदर टीचर्स के द्वारा नहीं बताई जाती हैं, वो मैं यहाँ पर बताने की कोशिश आपको करूँगा, ताकि आप जब एक्सप्लेनेशन बनाएं तो जो क्रिटिकल नोट होता है, अगर जो उस नोट्स में आपको आप मेरी बताई हुई ये पॉइंट्स लिख आते हैं तो आपको उसका ज़्यादा फ़ायदा मिलना है, आपको उसके जो है मार्क्स उसके अच्छे मिलेंगे अगर जो आप उन पॉइंट्स को लिख आते हैं। और दूसरी बात, साथ ही साथ मैं कुछ फैक्ट्स भी आपको पोइट की लाइफ से और जो पोएम है उससे बताता हुआ चलता हूँ। तो स्टार्ट करते हैं, देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज की पोएम ऑन हिज ब्लाइंडनेस। तो सबसे पहले ऑन हिज ब्लाइंडनेस को स्टार्ट करने से पहले JOHN MILTON, JOHN MILTON जो है उनका जन्म 1608 में लंदन में हुआ था। JOHN MILTON का जो जन्म है, he was born on 1608 in London. London में इनका जन्म हुआ था और जो इनकी स्टडी थी ये सेंट पॉल स्कूल में इन्होंने स्टडी की थी। इसके अलावा इन्होंने क्राइस्ट कॉलेज जो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी थी वहाँ पर स्टडी की थी। तो एक छोटा सा एक किस्सा मैं बताना चाहूँगा कि जो इनकी लुक थी वो ऐसी लगती थी जैसे मानो कि एक लड़की की तरह ये लग, लगते थे। तो यही कारण था कि इनको लेडी ऑफ क्राइस्ट के नाम से इनके जो दोस्त थे वो टीज़ किया करते थे, लेडी ऑफ क्राइस्ट कहकर इनको, तो वो चिढ़ाया करते थे मिल्टन को। मिल्टन बहुत ही ज़्यादा पढ़ाकू थे। मिल्टन का जो मन था वो पढ़ने में, बचपन से ही मिल्टन का पढ़ने में मन था, वो पढ़ते रहते थे, पढ़ते रहते थे। यहाँ तक कहा जाता है कि वो रात को जो कैंडल लाइट स्टडी होती है वो भी किया करते थे, जो मोमबत्ती की रोशनी में पूरी पूरी रात मिल्टन पढ़ा करते थे। इस तरह से मिल्टन पढ़ा करते थे। और यही कारण था कि ज़्यादा पढ़ने के कारण जो JOHN MILTON थे, क्योंकि ये, ये जो पोएम है ये उनकी असल ज़िंदगी को बयां करती है ये कविता, और ये ज़्यादा पढ़ने के कारण मिल्टन ब्लाइंड हो गए थे। और ये एट द एज ऑफ 44, 44 साल की उम्र थी इनकी। ये आप पॉइंट आप लिख कर आ सकते हैं अपने नोट्स में कि 44 साल की उम्र में at the age of 44 he was completely blind, ये पूरी तरह से अंधे हो गए थे। लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि जो व्यक्ति अंधा हो गया था उसने अपने अंधे होने के बाद भी जो एक ग्रंथ लिखा, एपिक लिखा इंग्लिश लिटरेचर में, जिसने JOHN MILTON को इमॉर्टल बना दिया और वो ग्रंथ भी खुद भी इमॉर्टल बन गया, और उस ग्रंथ का नाम था पैराडाइज लॉस्ट। जो कहानी है इस सृष्टि के निर्माण की, एडम और ईव की कहानी है कि कौन पृथ्वी पर पहले आया था, किस प्रकार से सृष्टि का उदय हुआ और किस प्रकार से एडम और ईव को ईडन गार्डन से निकाला गया और किस प्रकार से जीसस क्राइस्ट ने दोबारा से उसको एक तरह से रीयूनाइट किया। तो ये सारी चीज़ें हैं जो पैराडाइज लॉस्ट में इनकी कहानी है। इसके अलावा Paradise Lost, Paradise Regained, Samson Agonistes जैसे बहुत से फेमस वर्क्स JOHN MILTON ने लिखे हैं। JOHN MILTON की जो डेथ थी वो 1674 में हुई थी। और तो ये आपको पता चल गया कि मिल्टन किस तरह से अंधे हुए थे। और ये जो कविता है ऑन हिज ब्लाइंडनेस, ये मिल्टन के अंधे होने पर है कि मिल्टन अपने अंधे होने पर यहाँ पर एक तरह से पश्चाताप कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा एक पेनफुल कंडीशन में है, बहुत ज़्यादा दर्द से पीड़ित है कि अब वो करें तो क्या करें। अब मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ, ये जो पोएम है JOHN MILTON की ऑन हिज ब्लाइंडनेस, ये मिल्टोनिक सोनेट है। ये मिल्टोनिक सोनेट है। एक पॉइंट तो आपने वो लिख दिया कि ये 44 की एज में अंधे हुए थे। दूसरा पॉइंट आपने नोट्स में, जो एक्सप्लेनेशन के नोट्स थे उसमें ये लिख दिया कि इनको लेडी ऑफ क्राइस्ट के नाम से जाना जाता था। तीसरा पॉइंट आप ये लिख देना कि ये मिल्टोनिक सोनेट है, it is a Miltonic sonnet. Explanation में क्रिटिकल नोट में तीसरा पॉइंट लिखना है, it is a Miltonic sonnet, ये मिल्टोनिक सोनेट है। अब सबसे बड़ी बात कि हमारे तो काफ़ी स्टूडेंट्स को यही नहीं पता होगा कि सोनेट होती क्या है, क्योंकि जनरली बताई भी नहीं जाती है स्टूडेंट्स को पढ़ाते समय। तो मैं आपको बता देता हूँ, सोनेट जो होती है वो 14 लाइन की छोटी सी कविता होती है। और ये जो ऑन हिज ब्लाइंडनेस है ये मिल्टोनिक सोनेट है। इसमें जो स्टार्टिंग की 8 लाइन्स हैं उनको हम बोलते हैं ऑक्टेव। स्टार्टिंग की 8 लाइन्स जो हैं वो क्या कहलाती हैं, ऑक्टेव कहलाती हैं। और लास्ट की जो 6 लाइन्स हैं वो कहलाती हैं सेस्टेट, उसको सेस्टेट कहा जाता है। तो इतना ध्यान रखना है, स्टार्टिंग 8 लाइन्स ऑक्टेव कहलाती हैं, लास्ट की 6 लाइन सेस्टेट कहलाती हैं। ऑक्टेव में स्टार्टिंग की 8 लाइन्स में कवि देता है समस्याएँ और लास्ट की 6 लाइन्स में दी जाती है उनसे जुड़ा हुआ सॉल्यूशन और इंस्ट्रक्शन। लास्ट की 6 लाइन्स जो पंक्तियां होती हैं उसमें दिया जाता है। तो इस प्रकार से इसमें शुरू की 8 लाइन में प्रॉब्लम होंगी, लास्ट की 6 लाइन में उनका खुद समाधान पोइट ही दे देगा। तो ये ऑक्टेव और सेस्टेट में डिवाइडेड होती है। तो ये भी आप अपने जो एक्सप्लेनेशन का नोट्स है तो उसमें आप लिख कर आ सकते हैं कि It is divided into two parts, octave and sestet. Octave carries starting 8 lines and sestet last 6 lines. कि octave में 8 lines हैं और sestet में 6 lines हैं, और octave में problems हैं और sestet में solution है। तो इतना भी आप बता सकते हो। इससे क्या होगा, एक बहुत बड़ा इंप्रेशन क्रिएट होगा। और सबसे बड़ी बात जो मैं बताने वाला हूं, आप राइमिंग स्कीम भी लिखी आइए क्रिटिकल नोट में।
ऐसे ऐसे पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूं जो आपको बताए नहीं जाते, जो ना कि आपकी गाइड्स में दिए होते हैं, ना आपके नोट्स में दिए होते हैं। इस तरह से आपको पढ़ाने की कोशिश मैं कर रहा हूं और उम्मीद है कि आपको मेरा चैनल समझ में आ रहा होगा, मेरी जो वीडियोस हैं ये अच्छी लग रही होंगी। अगर आपने अभी तक भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो I just request you to subscribe my channel. और जब सब्सक्राइब करें तो जो बेल आइकॉन होता है उसको प्रेस ज़रूर कर दें ताकि आपको जो नोटिफिकेशन है वो अब मिलते रहें रेगुलर। तो अब मैं आपको बता देता हूँ इसकी राइमिंग स्कीम क्या है। इसकी राइमिंग स्कीम है A B B A A B B A C D E C D E. ये इसकी राइमिंग स्कीम है A B B A A B B A C D E C D E. अब आप काउंट कर सकते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14। इसमें 14 ये लेटर्स आप मेंशन किए हैं और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि 14 लाइंस होती हैं, 14 लाइंस होती हैं सोनेट में। स्टार्टिंग 8 लाइंस ऑक्टेव है यहाँ पर मिल्टोनिक सोनेट में, लास्ट की सेस्टेट है। अब ये राइमिंग स्कीम निकालते कैसे हैं, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन फिलहाल आपको ये याद रखना ज़्यादा जरूरी है कि इसकी राइमिंग स्कीम क्या है, A B B A, A B B A, C D E, C D E. और राइमिंग स्कीम हमेशा स्मॉल लेटर्स में लिखी जाती है, इस बात को भी ध्यान रखना जरूरी है। इस राइमिंग स्कीम को अपने एक्सप्लेनेशन में जरूर मेंशन करिए आना नोट में कि इसकी rhyming scheme A B B A, A B B A, C D E, C D E है। अब राइमिंग स्कीम निकालते कैसे हैं ये मैं आपको बताता हूँ। जैसे आपने एक पोएम बचपन में पढ़ी होगी ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, तो उसका हम लास्ट का वर्ड ले लेते हैं स्टार। फिर आता है how I wonder what you are, फिर आता है up above the world so high, उसके बाद आता है like a diamond in the sky. अब क्या करते हैं, हम सुर मिलाते हुए चलते हैं और जो सुर एक साथ मिलेंगे उनको एक कैटेगरी में रखेंगे। स्टार को हमने माना ए, स्टार आर, जैसे राजा बाजा, मछली वछली, तो स्टार आर से मैच कर रहा है तो इसको भी हमने ए मान लिया। हाई, हाई स्टार से मैच नहीं कर रहा, इसको मान लिया बी, लेकिन स्काई मैच कर रहा है, इसको भी मान लिया बी। तो इस पोएम की राइमिंग स्कीम क्या हुई, ए ए बी बी। इस तरह से किसी भी पोएम की राइमिंग स्कीम निकाली जा सकती है। तो इसकी राइमिंग स्कीम है A B B A, A B B A, C D E, C D E. जो ऑन his blindness poem है इसकी राइमिंग स्कीम ये है। और ये मैं आपको बता ही चुका हूं कि ये पोएम JOHN MILTON की, JOHN MILTON की एक तरह से एक ग्रीफ से भरी हुई पोएम है, दुख से भरी हुई पोएम है, जिसमें मिल्टन जो है एक तरह से बहुत दुखी हैं अपने अंधे होने पर, क्योंकि भगवान ने उनको अंधा बना दिया है और वो भगवान की सेवा करना चाहते थे। कैसे सेवा कर सकता है एक कवि? कवि कर सकता है कविता लिखकर सेवा कर सकता है, जो अपना राइटिंग वर्क है उसको कंपोज करके उसको र-, र-, लिख के सेवा कर सकता है। तो उस तरह से वो सेवा करने चाहते थे, लेकिन भगवान ने उनको अंधा बना दिया है। तो अब वो क्या कहते हैं ये मैं आपको बता देता हूं।
When I consider how my light is spent, तो यहाँ पर ये कहते हैं जब भी मैं सोचता हूँ, कंसीडर मतलब विचार करना, सोचना, how my light is spent, कि मेरे आँखों की रोशनी कैसे चली गई। कवि यहाँ पर ये कहता है, जो JOHN MILTON है वो ये कहते हैं कि जब भी मैं सोचता हूँ कि मेरे आँखों की रोशनी कैसे चली गई, in half my days in this dark world and wide, और ये केवल किसमें, हाफ ऑफ माई डेज, मेरी जिंदगी के आधे दिनों में। आधे दिनों में मतलब मैंने आपको बताया ही था, at the age of 44 he became completely blind. 44 साल की उम्र में ये पूरी तरह से अंधे हो गए थे। तो ये कहते हैं कि मेरी जिंदगी के आधे ही दिनों में, 44 वर्ष की उम्र में मेरे लिए संसार दूर दूर तक अंधेरे से भरा हुआ हो गया, अंधकार युक्त हो गया। And that one talent which is death to hide, and that one talent, और वो एक योग्यता जो मृत्यु के समान हाइड हो गई, मतलब छिप गई। अब किस योग्यता की बात यहाँ पर जो पोएट हैं वो कर रहे हैं, यहाँ पर उन्होंने ये वर्ड यूज किया है टैलेंट, और डेथ टू हाइड, इसको भी हम एक्सप्लेन करेंगे। टैलेंट मतलब योग्यता, और योग्यता किसकी? योग्यता कविता लिखने की, पोए-, जो पोएट्री कंपोजिशन होती है उसकी। तो यहाँ पर कवि ये कहता है मेरी जो योग्यता है वो मृत्यु के समान छिप गई, क्योंकि मृत्यु जब आती है तो चाहे इंसान कितना ही योग्य क्यों ना हो, सब योग्यता उसकी रखी रह जाती है, अब वो उस योग्यता का कुछ नहीं कर सकता है। इसी प्रकार से एक राइटर के लिए उसका अंधापन है, अब बेचारा अंधा होने के बाद क्या करे। तो यहाँ पर वो यही कहते हैं कि मेरी जो योग्यता है वो मृत्यु के समान छिप गई। Lodged with me useless, lodge मतलब निवास करना और यूजलेस मतलब निरर्थक। मेरे साथ रहकर भी वो निरर्थक है, कहीं बाहर नहीं गई उनकी योग्यता, उनके पास ही है, उनके दिमाग में है, उनके मस्तिष्क में है वो योग्यता, लेकिन निरर्थक है। क्यों? क्योंकि अब वो उसको उतार नहीं सकते, क्योंकि वो अंधे हो चुके हैं। दाउ माई साउल मोर बेंट, और जिसके लिए जो उनकी आत्मा है वो बहुत ज़्यादा डिजायरस होती है, बहुत ज़्यादा उत्सुक होती है कि किस चीज़ के लिए, to serve there with my maker, कि अपने मेकर की सेवा करने के लिए। मेकर यहाँ पर कहा गया है गॉड को, भगवान को, जिसने उन्हें बनाया, जिसने सृष्टि को बनाया, कवि को बनाया, सबको बनाया। तो यहाँ पर वो कहते हैं कि मैं अपनी उस योग्यता से सेवा करना चाहता था अपने भगवान की। And present my true account lest he returning chide, and present my true account, और जब मैं अपना सच्चा बही खाता पेश करूँ। तो लीस्ट ही रिटर्निंग चाइड, कि कहीं वो मुझे भला बुरा ना कहे। चाइड मतलब भला बुरा कहना, डांटना, फटकारना। तो अब ये जो, ये आपने देखा होगा कि प्रेजेंट माई ट्रू अकाउंट, अब ये ट्रू अकाउंट क्या है, किसको प्रेजेंट करने की बात यहाँ पर चल रही है। प्रेजेंट माई ट्रू अकाउंट, ये बाइबल से रेफरेंस लिया गया है। बाइबल में साफ-साफ मेंशन है, जब इंसान की मृत्यु हो जाती है, मृत्यु के बाद जब वो ऊपर जाता है तो ऊपर जाकर वो इंसाफ होता है कि उसने क्या किया, कैसे कर्म किए, उसके कर्मों के हिसाब से उसको सजा मिलती है। तो यहाँ पर कवि को क्या करने के लिए भेजा था भगवान ने? कविता लिखने के लिए भेजा था। लेकिन कवि ये कहता है कि कहीं भगवान मुझे भला बुरा ना कहे, कहीं मेरे पर डांट ना लग जाए, जब वो मेरी जिंदगी का हिसाब मुझसे पूछे और मुझसे कहे कि मैंने तुझे कविता लिखने के लिए भेजा था, काम करने के लिए भेजा था, तूने क्या करा, तूने तो कुछ भी नहीं किया। तो वो इस बात से डर रहा है कि कहीं भगवान उसको फटकार ना लगा दे, कि उसको डांटे ना जब वो सच्चा बही खाता पेश करे। Doth God exact day labour denied. अब देखो, अब बात आ जाती है सेस्टेट की। अभी तक कवि परेशान था, प्रॉब्लम्स थी आठ लाइन में। सेस्टेट में क्या कहता है, प्रॉब्लम्स को वो यहाँ पर धीरे धीरे से सेस्टेट में प्रॉब्लम्स भी देगा और वो कहता है doth God exact day labour light denied. क्या भगवान को वास्तव में जो है एक अंधे के काम की आवश्यकता होती है? I fondly ask but patience to prevent. और मैंने मूर्खता से ये खुद से प्रश्न किया और जो मेरा धैर्य था वो रुक गया। अब देखिए सेस्टेट में क्या आंसर उसको मिलता है। यहां पर जो एक, अ, प्रॉब्लम्स थी उनका सॉल्यूशन यहां पर उसको मिलना चालू हो जाएगा। दैट मर्मर सून रिप्लाइज, उसका जो अंतःकरण है उसकी आवाज आती है। जब वो ये पूछता है कि क्या एक अंधे को जो है अंधे के कार्य की आवश्यकता होती है भगवान को, तो वो ये कहता है दैट मर्मर सून रिप्लाइज, जो मेरा अंतःकरण है वो उत्तर देता है, God doth not need either man's work or his own gifts, who best bear his mild yoke, they serve him best. भगवान को किसी मनुष्य के काम की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उसके पास तो उसके खुद के उपहार हैं, खुद के एंजल्स हैं, फरिश्ते हैं, जो उसकी आज्ञा का पालन करते हैं, जो हमेशा उसकी आज्ञा का पालन करने के लिए तैयार रहते हैं। कुल मिलाकर जो चीयरली, बिल्कुल प्रसन्नतापूर्वक उसकी आज्ञा का पालन करते हैं, who best bear his mild yoke, खुशी खुशी प्रसन्नता से उसकी आज्ञा का पालन करते हैं, दे सर्व हिम बेस्ट, वे उसकी अच्छी प्रकार से सेवा करते हैं। किसकी? भगवान की। हिज स्टेट इज किंगली, जो गॉड है उसका जो राज्य है वो तो राजाओं का राजा है। स्टेट इज किंगली मतलब he is the kings of kings. जो गॉड है वो कौन है? वो राजाओं का राजा है। Thousand at his bidding speed, And post over land and ocean without rest. हजारों फरिश्ते उसकी एक आज्ञा को पालन, एक आज्ञा को पाकर वो पृथ्वी और समुद्र को लांघ जाते हैं, हजारों फरिश्ते। They also serve who only stand and wait. देखो पूरा निचोड़ इस लास्ट की लाइन में आया है और यहां पर कवि कहता है they also serve who only stand and wait. अरे वो भी तो सेवा करते हैं जो केवल खड़े रहते हैं और अपना, अपने चांस का इंतजार करते हैं कि मेरा भी मौका आएगा भगवान की सेवा करने का, मेरा भी समय आएगा। तो वो अपने आप को इसी कैटेगरी में जो कवि है वो रखता है। तो ये है पोएम ऑन हिज ब्लाइंडनेस। एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूं। यहां पर पोइट ये कहते हैं जब भी कभी मैं सोचता हूं कि मेरे आंखों की रोशनी कैसे चली गई तो ये संसार मुझे अंधेरे से भरा हुआ नजर आता है और एक योग्यता जो मेरे अंदर कविता लिखने की थी वो मृत्यु के समान छुपी हुई नजर आती है। मेरे साथ रहकर भी वो निरर्थक लगती है, जबकि मेरी जो आत्मा है वो बहुत डिजायरस होती है भगवान की सेवा करने की, लेकिन जो है उसको ये लगता है कि जब मैं अपने जीवन का सच्चा बही खाता भगवान के सामने पेश करूंगा कि कहीं वो मुझे भला बुरा ना कहे। और ये प्रश्न मैं खुद से बड़ी मूर्खता के साथ पूछता हूं कि क्या भगवान को किसी अंधे के काम की आवश्यकता होती है? जो मेरा धैर्य है उस समय रुक जाता है, लेकिन अंतःकरण की आवाज आती है। यहां से सेक्सटेट में देखना सॉल्यूशन जो दिया है लास्ट की छह लाइन में, अंतःकरण की आवाज आती है कि भगवान को किसी मनुष्य के काम की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि उसके तो जो फरिश्ते होते हैं वो उसकी आज्ञा का पालन करने के लिए तैयार रहते हैं, हजारों फरिश्ते उसके होते हैं और वो तो राजाओं का राजा, राजा है और उसकी एक आज्ञा का पालन करके वो तो पृथ्वी और समुद्र को लांघने की क्षमता रखते हैं, लेकिन वो भी तो सेवा करते हैं जो केवल खड़े रहते हैं और अपना इंतजार करते हैं, अपनी बारी का इंतजार करते हैं, वो भी तो सेवा करते हैं। तो ये थी कविता ऑन हिज ब्लाइंडनेस जो कि मिल्टोनिक सोनेट है। ये JOHN MILTON जो पेट्रार्क एक कवि रहे हुए हैं उनके पैटर्न को फॉलो करते थे। पेट्राकन सोनेट को इन्होंने मिल्टोनिक सोनेट में के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि मिल्टन ने इसको फॉलो किया था। तो उम्मीद है साथियों कि आपको ये पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी पढ़ाया हुआ जो पोएम है पसंद आई या फिर अदर जो मैं वर्क आपको करा रहा हूँ वो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस जरूर कर देना ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। और वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलें। Thank you very much. Yours Dr.SGoswamiclasses.